प्रोटीन आयरन से युक्त ये नाश्ता छोटे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। ब्रेकफास्ट के लिए ये नाश्ता सुपर नाश्ता है। अगर आपने सुबह ये नाश्ता खा लिया तो समझिए दिन भर आपके अंदर एनर्जी बनी रहेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीन से चार घंटे पहले मूंग दाल को भिगो दिया था। ये कप है, इसी कप से मैंने डेढ़ कप मूंग दाल भिगोया था। अब इनको हम छान लेंगे और इनको पीस लेंगे। इनमें हम थोड़ा सा अदरक डाल देंगे एक इंच के बराबर और पाँच छः दाना लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। इससे नाश्ते में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और पानी बहुत थोड़ा सा डालेंगे, बाद में मिलाएँगे लेकिन अभी थोड़ा सा तो मैंने पीस लिया है। अब यहाँ पे हम जीरा, चिली फ्लेक्स, हल्दी और थोड़ी सी हींग डालेंगे जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। हरी मिर्च डालेंगे, टमाटर, प्याज, गाजर और शिमला मिर्च और थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे। चार चम्मच यहाँ पे हम चावल का आटा डाल देंगे जिससे नाश्ता क्रिस्पी बनेगा। और एक चम्मच के बराबर नमक डाल दिए हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए। तो फ्रेंड्स, आज हम moonglet बनाने जा रहे हैं। तो अब हम दाल का पेस्ट और सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत पड़ने पे थोड़ा सा पानी और डालेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर जो है बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए। तो अभी हम तुरंत बनाने जा रहे हैं तो हम इसमें एक पैकेट के करीब इनो डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे इनो को एक्टिवेट करने के लिए और इसको मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इन्हें शेयर करिएगा। मैंने पैन को गैस पे चढ़ा दिया है और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल करके और उसके बाद ये बैटर डाल देंगे। हम एक से डेढ़ कलछी के बराबर डाल देंगे और इन्हें ज़्यादा फैलाना नहीं है, बहुत हल्के हाथ से थोड़ा सा बस इन्हें शेप देना है। और ये देखिए इस तरह शेप दे चुके हैं। अब इनको हम ऊपर से थोड़ी सी हरी धनिया डाल देंगे बस अच्छा दिखने के लिए, क्योंकि मैंने सारी चीज़ें तो पहले ही मिक्स कर दी है। बस ये अच्छा दिखने के लिए आप चाहें तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं और ऊपर से ढक्कन लगा देंगे ताकि अच्छे से पक जाए अंदर तक। अब इन्हें एक से डेढ़ मिनट बाद हम ढक्कन खोल देंगे और थोड़ा सा इसमें ऑयल फिर से ऊपर से डालेंगे और उसके बाद इनको पलट लेंगे। पहले खोलेंगे, देखेंगे साइड साइड से हटा देंगे ताकि ये चिपके न रहें। उसके बाद इनको हम पलट देते हैं। तो देखिए इस तरह कितना अच्छा कलर आया है और पीछे कितने अच्छे से सिक गया है। तो हम फिर से ऑयल डाल देंगे साइड साइड से ताकि किनारों पे भी अच्छे से हो जाए। और ये देखिए एक चम्मच की सहायता से पहले हम साइड को खोल लेंगे, उसके बाद ऐसे हाथों से प्रेस करके घुमा देंगे ताकि किनारे किनारे भी अच्छे से हो जाए और पैन की हेल्प से भी अच्छे से घुमा देंगे। अब ये देखिए दूसरी साइड भी बहुत अच्छे से हो गया है।
आप देख पा रहे होंगे कि कितनी अच्छी moonglet बनके तैयार हो गई है। तो इसी तरह हम और भी बना लेंगे और इनको प्लेट में रख लेंगे। इस moonglet को आप दही, चटनी या हरी चटनी के साथ, टमाटो सॉस के साथ, किसी के साथ भी खाएंगे, बहुत ही अच्छा लगेगा। इस moonglet को आप अपने हिसाब से मोटा पतला बना सकते हैं।